Hello everyone, very warm welcome to Study IAS. I hope you are doing well. स्वागत है आपका हमारी इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में जहां पर हम Assam-Mizoram dispute को देखने वाले हैं। देखो, दो तीन दिन से हम देख रहे हैं हर न्यूज़पेपर में Assam-Mizoram dispute के बारे में कुछ ना कुछ आ रहा है। ऑल्सो रिसेंटली हमें इनके बॉर्डर एरिया पर क्लैशेस देखने को मिले, जिसकी वजह से जो सिक्स असम के पुलिस पर्सनल हैं उनकी मृत्यु हो गई। तो हम इसी को आज देखने वाले हैं कि ये डिस्प्यूट है क्या और किस वजह से इतनी ज़्यादा जो लड़ाई झगड़े हैं वो हमें देखने को मिल रहे हैं। स्टार्ट करते हैं अपना आज का लेक्चर। उससे पहले आपके लिए इंपॉर्टेंट बात, ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई मतलब कि आज आपके पास लास्ट समय है कि आप अगर अनअकैडमी का प्लस लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिल रहे हैं which includes Unacademy notes and worth thirty thousand की आपको टेस्ट सीरीज़ भी मिल रही है, तो आप देख सकते हैं क्योंकि फर्स्ट ऑफ अगस्त से जो प्राइजेज़ हैं वो बढ़ने वाले हैं, तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। अगर आप plus G S plus optional and Aquinas G S plus option लेते हैं तो आपको ये सब चीज़ें मिलेंगी। ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ मिलेगा आपको विद ऑप्शनल, टेन परसेंट मिलेगा using referral code study I S जो कि है हमारे चैनल का नेम। एंड देखो एडिशनल टेन परसेंट भी अभी आपको ऑफ मिल रहा है on plus G S and optional only. तो अगर आप ये वाला लेते हो तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा। एंड उसके साथ आपको फ्री ऑप्शनल टेस्ट सीरीज़ मिल रही है, जिसमें और उसके अलावा आपको prelims as well as mains की भी टेस्ट सीरीज़ मिल रही है, तो आप कंसिडर कर सकते हैं। बहुत सारा बेनिफिट मिल रहा है, तो अगर आपको अनअकैडमी प्लस लेना है तो अभी ले लीजिए। ऑल्सो देखो Unacademy combat scholarship test free होता है एवरी संडे ग्यारह बजे। सिक्सटी क्वेश्चंस करने होते हैं सिक्सटी मिनट्स में, इसको भी ज़रूर दीजिए जिससे आपकी जो प्रीलिम्स की तैयारी है वो भी अच्छी हो पाए। इसको भी एनरोल करने के लिए आपको यूज़ करना है कोड STUDY IAS. ये सारे न्यू बैचेस हैं, इनको आप कंसिडर कर सकते हैं। चलिए देखिए border dispute असम का अगर हम देखें तो असम क्योंकि बहुत सारी स्टेट्स के साथ अपना जो बॉर्डर है उसको शेयर करता है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, वेस्ट बंगाल। तो असम का जो border dispute है वो तो इन सब के साथ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चलता रहता है। बट रिसेंटली क्या हुआ, असम एंड मिजोरम के बीच का ये जो एरिया है, स्पेसिफिकली यहाँ वाला जो ईस्टर्न साइड है, यहाँ पर हमें वॉयलेंस देखने को मिला। अब इस वॉयलेंस की वजह से क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो इंजर्ड हो गए। ऑल्सो जो छः असम के पुलिस के जो पर्सनल थे दे वर किल्ड, तो बहुत ज़्यादा परेशानियाँ हो गई। ऑल्सो देखो असम के जो सीएम है, मिजोरम के जो सीएम है, उनकी कहीं ना कहीं ट्विटर पर जो वॉर है वो स्टार्ट हो गई। They both are blaming each other, दोनों ही एक दूसरे को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं। जो असम के पुलिस वाले जो लोग हैं वो कह रहे हैं कि गुटगुटी विलेज के अराउंड मणिपुर के जो लोग हैं उन्होंने कैंप बना दिया था एंड वो क्या कर रहे थे कि हमारी टेरिटरी के ऊपर कैंप बना रहे थे। जो मनी मिज़ोरम के लोग हैं वो बेसिकली क्या कह रहे हैं कि जो असम के पुलिस के लोग हैं वो आ गए थे and they started attacking people. वहीं पे असम कह रही हैं कि मिज़ोरम के लोग आ गए थे, दे स्टार्टेड स्टोन पेल्टिंग। बहुत ज़्यादा एक दूसरे में इन दोनों लोगों का जो बात विवाद है वो चल रहा है। देखो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि इन दोनों के बीच में लड़ाई क्यों चल रही है, ठीक है। तो इसी को हम एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। ये देखो, देखो जब हम असम एंड मिज़ोरम को देखते हैं तो यहाँ पर असम की साइड हमें थ्री डिस्ट्रिक्ट देखने को मिलते हैं border side, that are Karimganj, Hailakandi and Cachar, ठीक है। छाछर ही वो एरिया है जहाँ पर बेसिकली ये जो वायलेंस हुई है ये हुआ है। एंड मणिपुर वाली साइड या फिर आप मिज़ोरम वाली साइड कह लो, मिज़ोरम वाली साइड आपको ऐजवाल, कोलासिब एंड ममित ये तीन देखने को मिलते हैं। तो ये जो मेजर डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे कहीं ना कहीं हमें तनाव देखने को मिलता है एंड वॉयलेंस इस बारी हो गई है छछर जो जगह है, जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर, ठीक है। अब देखो ये जो पूरा जो केस है इसको हम बहुत पहले से ट्रेस कर सकते हैं, ये कोई नया border dispute नहीं है, बहुत पुराना border dispute है। ये जब का है, जब हम कॉलोनियल एरा में रह रहे थे उस टाइम का है। एंड उस टाइम पर ये जो असम प्रोविंस था ये पूरा एक था, ठीक है, पूरा एक ही माना जाता था इसको। बट ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, वो 1875 के अंदर एक नोटिफिकेशन लेकर आए जिसमें उन्होंने कहीं ना कहीं इनको डिमार्केट कर दिया, ठीक है। And they basically demarcated the Lushai Hills, ठीक है। पहले ये जो हम अभी मिज़ोरम कहते हैं उसको पहले लूशाई हिल्स कहते थे, तो इन्होंने लूशाई हिल्स को डिवाइड कर दिया, मतलब उसको अलग कर दिया from the plains of Cachar जो कि अभी असम के एरिया के अराउंड है, ठीक है। यहाँ से हमें मेजरली जो पूरा जो सिस्टम है, पूरी जो लड़ाई है वो देखने को मिलती है, यहाँ से हम इसको ट्रेस कर सकते हैं। अब 1875 का मिज़ोरम ने मान लिया, हाँ ये चल रहा है, बट 1933 का जो आया उसने कहीं ना कहीं डिस्प्यूट जो है उसको स्टार्ट कर दिया। 1933 में जो डिमार्केशन हुआ उसमें डिमार्केशन हुआ between the Lushai Hills and the Manipur, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो जो मिज़ोरम के लोग हैं वो ये मानते हैं कि बहुत सारा जो उनका एरिया था वो इधर उधर चला गया है, कुछ असम के साइड लोग चले गए हैं, कुछ मणिपुर के साइड लोग चले गए हैं, ठीक है। एंड इसकी वजह से क्या हुआ है कि लोगों के बीच में तनाव स्टार्ट हो गया है। एंड वो लोग 1933 का डिमार्केशन नहीं मानते, मिज़ोरम वाले जो लोग हैं वो 1933 के डिमार्केशन को नहीं मानते। ऑल्सो कहते हैं कि हमसे बिना पूछे ये जो डिमार्केशन है इसको स्टार्ट कर दिया, हम तो सिर्फ इस 1875 के डिमार्केशन को मानेंगे which was derived from the Bengal Eastern Frontier Regulation Act of 1873। तो यहाँ पर ये चीज़ें चल रही हैं। ये कह रहे हैं कि 1933 में ना मीज़ो जो सोसाइटी है उससे कंसल्ट किया गया था, कुछ पूछा गया था, बस असम ने वन हैंडेडली अपना ये जो डिसीजन है ये ले लिया था।
तो इस वजह से जो पूरा तनाव है वो हमें देखने को मिल रहा है। मीज़ो लीडर्स भी बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलते हैं, क्रिटिसाइज़ करते हैं इस चीज़ को एंड कहते हैं कि जो प्रेजेंट सो कॉल्ड बाउंड्री है जो कि आर्बिट्रेरली बना दी गई थी 1930 एंड 1933 में, कोई हमसे कंसेंट नहीं पूछा गया, कुछ हमसे पूछा नहीं गया, हमारी टेरिटरी इधर उधर चली गई, ठीक है। यही सब इनकी लड़ाइयाँ हैं जो कि देखने को मिल रही हैं। अब इन दोनों के बीच में अगर हम देखें तो sixteen, one six four point four kilometre का हमें जो इंटर स्टेट बॉर्डर है वो देखने को मिलता है, जो कि दोनों को एक दूसरे से अलग करता है। एंड नेचुरली भी इनका कुछ चीज़ें हैं जो कि इनको एक दूसरे से अलग करती हैं, जैसे कि हिल्स हो गए, वैलीज़ हो गई, रिवर हो गई, फॉरेस्ट हो गई, ठीक है, ऐसे हमें देखने को मिलता है। अब देखो, जो हम अगर मिज़ोरम की बात करें, मिज़ोरम को असम से बाइफरगेट किया गया था 1972 में, उसके बाद वो बन गई थी एक यूनियन टेरिटरी, बट मेजरली वो एक स्टेट बनी थी 1987 में, ठीक है। उसी के बाद से ही जो डिस्प्यूट है वो और भी ज़्यादा हमें भड़कते हुए नज़र आया, क्योंकि मिज़ोरम के जो लोग हैं वो कहते हैं कि हम तो वो जो पुराने वाला नोटिफिकेशन है उसके बिहाफ पर ही चलेंगे, वही सच है, जो 1875 में आया था वही हमारे लिए ठीक है। पर जो असम वाले लोग हैं वो कहते हैं कि 1933 के बेसिस पर ही चीज़ों को चलना चाहिए, जो नया नोटिफिकेशन आया है वही सही कह रहा है। तो ये बेसिकली दोनों के बीच में डिमार्केशन है, इसीलिए दोनों के बीच में लड़ाई हो जाती है। एक दूसरे का ये हो जाता है कि लोगों को कहीं कभी कभार ये होता है पता नहीं चलता, वो एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं, ठीक है, उसके बीच में भी विवाद हो जाता है, लड़ाइयाँ हो जाती हैं, border dispute हमें देखने को मिल जाता है। तो मेजर इनका डिस्प्यूट इसी जगह की वजह से है, ये जो छाछर एरिया हो गया, ये जो लूशा हिल्स का एरिया हो गया, इसी का ही क्लेम है कहीं ना कहीं कि ये हमारा एरिया है, ये हमारा एरिया है, ठीक है। तो ये तो देखो हर जगह देखने को मिलता है ये लड़ाइयाँ, ये लड़ाइयाँ तो हमें नॉर्मल फैमिलीज़ में भी देखने को मिलती हैं कि लैंड डिस्प्यूट हो जाते हैं, बट ये है कि ये डिस्प्यूट कुछ ज़्यादा ही बढ़ गया है एंड इसकी वजह से इंफ्रास्ट्रक्चर लॉस देखने को मिल रहा है, इन्वायरमेंट का लॉस देखने को मिल रहा है, लोग मर रहे हैं एंड, uh, ऐसे टाइप के जो लॉस होते हैं वो बहुत टाइम तक ठीक नहीं हो पाते। इसलिए इट्स बेटर कि ये जो Assam-Mizoram का जो डिस्प्यूट है ये जल्द से जल्द ख़त्म हो जाए। दोनों ही सीएम को कोशिश करनी चाहिए कि वो एक दूसरे के साथ थोड़ा सा सही संबंध बनाएं, ना कि एक दूसरे को ब्लेम करें। They should try to bring mediation, बीच में एक कोई ऐसा एक तरकीब निकालें, कोई ऐसा सोल्यूशन निकालें जिससे क्या हो, ये जो डिस्प्यूट है ये ख़त्म हो जाए एंड, uh, पीस मेंटेन हो जाए दोनों के बीच में। चलिए, this was all for this video. I hope ये जो Assam-Mizoram का पूरा डिस्प्यूट है ये आपको समझ आ गया होगा कि मेनली किस चीज़ के बारे में बात हो रही है, क्यों लड़ाई झगड़े हो रहे हैं। ऐसे ही आप हमारे साथ इन वीडियो लेक्चर सीरीज़ को कवर करते रहिए। Do not forget to hit the like button. This was all for this video. Bye bye.